अगला जो हमारा डिफेक्ट है वो है dirt mottled mark tablet. जैसा कि आप फोटो में ही देख रहे हैं, इसमें ब्लैक मार्क भी दिख रहा है, मोटल भी दिख रहे हैं। तो अगर इसके कॉजेज़ की बात हम लोग करेंगे तो इसका कॉज जो है, जो हमारा ग्रेनुल्स है वो कंटामिनेट होता है ग्रीस या ऑयल से। तो इस केस में हमको क्या करना है, हमको ऑयल सील जो है वो चेक करनी है, ठीक है। जो अपर पंच गाइड में होता है उस ऑयल सील को चेक करना है, कहीं वहाँ से ऑयल लीक तो नहीं कर रहा है। दूसरा क्या है कि हमारा जो ग्रेनुल्स है वो कंटामिनेट होता है चूट से, फीड हॉपर से, टेकअप प्लेट से, रबिंग ऑफ फीडर पेडल्स। तो ये से, ये सारे चीज़ों की वजह से हमारा जो ग्रेनुल्स होता है वो कंटामिनेट होता है। अब इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं कि हमारा जो भी कंपोनेंट्स हैं उनको क्लीन और उनको बराबर रीसेट करें। अगर मेरे ग्रेनुल्स में मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है तो उस केस में ये प्रॉब्लम होगी। उस केस में हमको क्या करना है, ग्रेनुल्स को रिड्राई करना है। ओवर साइज अगर ग्रेनुल्स हैं तो उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आएगी, उस केस में हमको पार्टिकल साइज को रिड्यूस करना है। ये जो सारी चीज़ें थी ये हमारे Dirt, मोटल या मार्क जो हमारे defects हैं उनके काजेज और remedies थे। आइए अब हम लोग बात करते हैं अगले डिफेक्ट की, जो कि है एक्सेसिव loss of granules. तो इस केस में कॉज और remedies हम लोग देख लेते हैं। कॉज क्या है, जो हमारा जो फीडर है वो डाई टेबल पर बराबर फिट नहीं हुआ, तो इसमें हम लोग को जो फीडर बेस है उसको करेक्टली जो है डाई टेबल पे फिट करना है विथ मिनिमम गैप, और ये इंश्योर करना है कि कोई वियर एंड टीयर ना हो। दूसरा जो रीज़न है, रिसर्कुलेशन बैंड का जो फंक्शन है, एक्शन है, वो बराबर नहीं है। तो इस केस में हम लोग क्या करना है, जो हमारा रिसर्कुलेशन बैंड का जो बॉटम, बॉटम बैंड है और डाई टेबल के बीच का जो गैप है ना, वो हमको चेक करना है। और जो हमारा inadequate pressure and holding down spring, उसको भी हमको चेक करना है, अगर उस पर प्रेशर कम है तो। अगला जो रीजन है, जो हमारा डाई टेबल है उस पर जो स्क्रैपिंग होती है, जो स्क्रैपर पाउडर को स्क्रैप करता है, वो स्क्रैपिंग जो है इनसफिशियंट है, मतलब वो बराबर नहीं है। तो इस केस में हमको चेक करना है कहीं पे हमारा स्क्रैपर डैमेज तो नहीं हो गया है, ठीक है। और उसको, उसकी जो सेटिंग है उसको भी चेक करके उसको परफेक्ट हमको सेट करना है। अगला जो रीजन है, इसमें क्या होता है, जो हमारा डाई फिल हो जाता है, ठीक है, तो उस केस में क्या होता है कि जो हमारा जो ग्रेनुल्स होता है ना वो लॉस होता है। अगर मेरा अपर पंच की एंट्री पहले हो गई तो granules lost from die prior to upper punch entry, ये भी एक रीजन है ग्रेनुल्स लॉस की। तो इस केस में हम लोग क्या करते हैं, इस केस में क्यों, कैसे होगा? क्योंकि क्या होता है, हमारा डाई जो है ओवरफिल हो गया, ओवरफिल होने के बाद वो आगे मूव होगी। अब इस केस में या वो हमारा जो ग्रेन्यूल्स डाई में फिल हुआ है वो लॉस हो गया। लॉस मतलब अपर पंच की एंट्री से पहले ही वो लॉस हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि टरट पे हमारा सक्शन रहता है, वो सक्शन मेरा बहुत ज़्यादा है तो क्या करेगा, वो पाउडर को खींच लेगा। उस केस में हमको सक्शन को रिड्यूस करना है और उसको ऑप्टिमाइज़ करना है। अगला जो रीजन है, ठीक है, Compression जो पॉइंट है वहाँ पे अगर मेरा लॉस हो रहा है, लॉस्ट एट Compression पॉइंट, क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारा जो उसमें है ग्रेनुल्स में फाइंस ज़्यादा है, ठीक है, टेपर्ड आइज है, अपसाइड डाउन और क्लियरेंस जो है ये सब हमको चेक करना है। एक्सेसिव शिफ्टिंग, ये भी एक रीज़न है। इस केस में क्या होगा, शिफ्टिंग अगर हम कर रहे हैं तो फाइंस जो होंगे, tapered eyes, upside down, clearance between punch and die bore, ये हमको चेक करना है। तो ये सारे रीजन थे एक्सेसिव loss of granules के। अब अगला जो डिफेक्ट है वो indistinct breakline और एम्बोसिंग। तो इसके जो कॉजेज और remedies हैं वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले हमारा जो पंच टिप है वो डैमेज है या वार्न है, तो हमको उसको रिप्लेस कर देना है। कोर्स ग्रेनुलेशन ज़्यादा है, ठीक है, हमको क्या करना है, पार्टिकल साइज को रिड्यूस करना है। बाइंडर हमारा इनएडिक्वेट है या कम है, तो हमको क्या करना है, बाइंडर की स्ट्रेंथ को बढ़ाना है। पिकिंग हो रही है तो हमको ग्रेनुल्स को जो है थोड़ा लोअर प्रेशर पे कंप्रेस करना है। अगला जो रीजन है इनकरेक्ट एम्बोसिंग डिज़ाइन। इस केस में हमको क्या करना है, हमको जो हमारा टूलिंग सप्लायर है उससे कंसल्ट करना है, उससे बात करनी है और उस हमको उसको फिर से रीडिज़ाइन करना है या जो भी सजेशन दे उसके हिसाब से हमको आगे का एक्शन पॉइंट डिसाइड करना है।